गर बैठे दिल्ली वालों को मिलेगी केजरिवा सरकार की तरफ से डोर स्टेप सर्विस की सुवीधा लोग अपने जरूरी काम इस तक्नीक से घर बैठे कर पाएंगे और इस सुवीधा को पाने के लिए उन्हें मात्र 50 रुपे अतिरिक चार्ज देना होगा दिल्ली सरकार ये सुवीधा अगले महीने शुरू करने जा रही है जिसकी तयारियां लगभग पूरी हो चुकी है आपको बता दें कि ये योजना किस तरह से काम करेगी और आपको इससे क्या-क्या सुवीधाई मिलने वाली है डोर स्टेप सर्विस से मिलने वाली सुवीधाई एजनसी के माध्यम से मुबाइल सहायक न्यूक्त किये जाएंगे लोगों को कॉल सेंटर की भी सुवीधा मिलेगी लोग किसी भी तरह की जानकारी एक फोन कॉल के जरिये पता कर सकेंगे लोगों को मिलेगी घर बैठे लगभग 100 सर्विस की सुविधा लोग घर बैठे, जाती प्रमाण पत्र, पानी का नया कनेक्शन, आय प्रमाण पत्र, ड्राइविंग लाइसेंस, राशन कार्ड, निवास प्रमाण पत्र, विवा प्रमाण पत्र, आर्सी में पता बदलवाने जैसे काम घर बैठे कर पाएंगे हाला कि कुछ कामों के लिए जैसे ड्राइविंग टेस्ट के लिए एक बार MLO दफ्तर जाना जरूरी होगा लेकिन दूसरी सुवी धाएं घर बैठे मिलेंगी दिल्ली से कवनठाकुर की रिपोर्ट नवोधिया टाइम्स